हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप लोग अच्छे ही होंगे। तो आज के टॉपिक में हम बात करने वाले हैं Dimensional analysis की यूज कहाँ कहाँ कर सकते हैं और क्या क्या लिमिटेशंस होती है Dimensional analysis की। तो ऐसा नहीं है कि हर एक जगह हम लोग Dimensional analysis यूज कर सकते हैं, उसका भी एक लिमिटेशन होता है। कोई भी फार्मूला होता है उसका एक लिमिटेशन होता है। तो उसी टाइप से यहाँ पर Dimensional analysis का भी एक लिमिटेशन है जिसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। और एप्लीकेशन क्या होता है Dimensional analysis का, कहाँ कहाँ इसको हम लोग यूज कर सकते हैं उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं लिमिटेशंस ऑफ Dimensional analysis, क्या क्या लिमिटेशंस हो सकता है Dimensional analysis का। क्योंकि जैसे आपको ट्रेन में चढ़ना रहता है तो आपके पास टिकट होना कंपलसरी होता है, तो उसी टाइप से यहाँ पर Dimensional analysis में भी लिमिटेशंस है कि आप कहाँ पर यूज कर सकते हैं इसका और कहाँ पर नहीं यूज कर सकते और क्या क्या लिमिटेशंस है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो ट्रेन में चढ़ने के लिए आपको टिकट कंपलसरी है और एक टिकट से एक ही आदमी जर्नी कर सकता है। तो उसी टाइप से यहाँ पर भी Dimensional analysis का लिमिटेशंस है। तो एग्ज़ाम में जैसे आप एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो वहाँ पर भी लिमिटेशंस है कि आप सिर्फ अपना एडमिट कार्ड और एक आईडी कार्ड लेकर के एंट्री कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा बैगेज और ये सब नहीं लेके जा सकते। तो उसी टाइप से Dimensional analysis में भी लिमिटेशंस है। तो चलिए हम डिस्कस करते हैं कि क्या-क्या लिमिटेशंस होते हैं Dimensional analysis के। Dimensional analysis can't derive relation और formula if a physical quantity depends upon more than three factors having dimensions. तो Dimensional analysis जो है वो कोई भी रिलेशन और फॉर्मूला डिराइव नहीं कर सकता है फिजिकल क्वांटिटी का, अगर वो क्वांटिटी जो है मोर देन थ्री क्वांटिटी पे डिपेंड करता है। तो हम लोग डायमेंशन फार्मूला जो निकालते हैं किसी भी क्वांटिटी का, फिजिकल क्वांटिटी का, तो सिर्फ एम, एल एंड टी के टर्म में निकालते हैं। तो ये तीनों टर्म के बाहर अगर कोई भी फिजिकल क्वांटिटी का डायमेंशन फार्मूला आता है तो वो उसके लिए वैलिड नहीं होता है। तो नेक्स्ट पॉइंट पढ़ते हैं हम। It can't derive a formula containing trigonometric function, exponential function and logarithmic function, and it can't derive a relation having more than one part in an equation. और कोई भी जो है फॉर्मूला जो हम कंटेनिंग करते हैं तो वो जैसे ट्राइगोनोमेट्रिक है, trigonometric function sine theta, cos theta, इसका कोई डायमेंशन होता है? आप कहीं भी इक्वेशन में रहेगा, जैसे साइन ओमेगा टी, तो इसका कोई डायमेंशनल फार्मूला नहीं होता है। तो ट्राइगोनोमेट्रिक फंक्शन जो है उसका कोई भी डायमेंशनल फार्मूला नहीं होता है।
नेक्स्ट हमारा है एक्सपोनेंशियल, जैसे e to the power x, e to the power zero, e to the power n. Exponential function जो है उसका कोई भी डायमेंशनल फार्मूला नहीं होता है। E to the power x log x, तो ये सब क्या है, हमारा एक्सपोनेंशियल टर्म है, तो इसका कोई भी डायमेंशनल फार्मूला नहीं होता है। तो नेक्स्ट हमारा क्या है, लॉगरिथमिक फंक्शन। और लॉगरिथमिक फंक्शन जैसे लॉग एक्स साइन एक्स, तो इसमें क्या है, लॉग एक्स लॉगरिथमिक फंक्शन है और साइन एक्स जो है ये भी ट्राइगोनोमेट्रिक फंक्शन है, तो ये क्या होगा, डायमेंशन लेस होगा। तो डायमेंशन लेस हम लोग कब बोलते हैं, जब कोई भी कांस्टेंट रहता है। तो साइन एक्स और लॉग एक्स या क्या है, कांस्टेंट है। कोई भी logarithmic function, exponential function and trigonometric function जो होता है उसका हम लोग डायमेंशनल फार्मूला डिराइव नहीं कर सकते हैं। It can't derive a relation having more than one part in an equation. और कोई भी इक्वेशन में एक टर्म को वन टाइम से ज़्यादा हम लोग डिराइव नहीं कर सकते हैं। तो चलिए अब हम पॉइंट वाइज डिस्कस करते हैं कि क्या-क्या लिमिटेशंस होते हैं Dimensional analysis में। This method does not tell us how to determine the proportionality constant value. तो कोई भी प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट जो होता है तो उसका हम लोग डायमेंशनल फार्मूला कैलकुलेट नहीं कर सकते, डिराइव नहीं कर सकते। जैसे अभी हम आपको बताते हैं कि F is directly proportional to M V square by R. तो यहाँ पर जो अगर एफ का प्रोपोर्शनल कांस्टेंट हम लोग रिमूव करेंगे तो F is equal to K M V square by R होगा। तो के क्या है, हमारा डायमेंशनल फार्मूला है। तो डायमेंशनल फार्मूला का, सॉरी, के क्या है, हमारा कांस्टेंट है। कांस्टेंट का हम डायमेंशनल फार्मूला डिराइव नहीं कर सकते हैं। तो उसी टाइप से एक और एग्जांपल है, जैसे T, time period of pendulum. तो टाइम पीरियड ऑफ पेंडुलम का फॉर्मूला क्या होता है, two pi root under L by G. तो ये क्या है हमारा two pi, two pi constant है। इसके जगह पर के भी हम लोग लिखते हैं, तो के टू पाई इसलिए लिखते हैं कि जब पेंडुलम आगे पीछे करता है तो ये क्या करता है, एक बार दो बार, तो ये पूरा one eighty, one eighty, three sixty angle make करता है। तो इसीलिए हम लोग इसको टू पाई लिखते हैं। तो टू पाई क्या हमारा कांस्टेंट है, क्या हमारा क्या है, कांस्टेंट है। तो कोई भी डायमेंशनल फार्मूला जो है कांस्टेंट का नहीं होता, कांस्टेंट का कोई भी डायमेंशनल फार्मूला। हाँ, कुछ कुछ वेरिएबल कांस्टेंट होता है जिसका डायमेंशनल फार्मूला होता है, जैसे जी, तो जी क्या है, वेरिएबल कांस्टेंट है, तो उसका डायमेंशनल फार्मूला हो सकता है। तो इसीलिए कोई भी फर्स्ट पॉइंट जो है लिमिटेशंस का, this method does not tell us how to determine the proportional constant value. तो यह मेथड जो है कैसे प्रोपोर्शनल कांस्टेंट का फॉर्मूला डिटरमाइन करते हैं उसके बारे में नहीं बतलाता है। तो नेक्स्ट पॉइंट हमारा क्या है, The method can not be considered to derive composite relations S is equal to U T plus half A T square. और ये जो है कंपोजिट रिलेशन नहीं बताता, जैसे इसमें S is equal to U T plus half A T square, तो ये हाफ जो है ये क्यों लगाया गया है इसके बारे में ये नहीं बतलाता है, क्योंकि हाफ कांस्टेंट है, इसका कोई भी डायमेंशनल फार्मूला नहीं होता है। तो यहाँ पर भी टू है, टू कांस्टेंट है, इसका कोई भी डायमेंशनल फार्मूला नहीं होता है, तो इसके बारे में कंपोजिट रिलेशन ये नहीं बतलाता है। नेक्स्ट पॉइंट हमारा क्या है, next point, a formula containing trigonometric function, exponential function and logarithmic function can not derive from it. अभी हम ऊपर डिस्कस किए कि कोई भी लॉगरिथमिक फंक्शन हो, एक्सपोनेंशियल फंक्शन हो एंड ट्राइगोनोमेट्रिक फंक्शन हो, तो उसका डायमेंशनल फार्मूला हम लोग डिराइव नहीं कर सकते। जैसे टेन थीटा, तो टेन थीटा क्या है हमारा लॉगरिथमिक फंक्शन है, इसका कोई भी डायमेंशनल फार्मूला नहीं होता है। एक्सपोनेंशियल जैसे e to the power sine x, तो यहाँ पर एक्सपोनेंशियल भी है और ट्राइगोनोमेट्रिक फंक्शन भी है, तो अगर यहाँ पर मान के चलिए e to the power भी एक्स रहता तो, तो भी हम इसका डायमेंशनल फार्मूला कैलकुलेट नहीं कर सकते, डिराइव नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ पर जो है ये हमारा एक्सपोनेंशियल फंक्शन है, तो exponential function, trigonometric function and logarithmic function, इसका हम लोग डायमेंशनल फार्मूला डिराइव नहीं कर सकते हैं। तो ये सब क्या है हमारा लिमिटेशंस है। नेक्स्ट पॉइंट हमारा the method can not be used to determine to derive the relation between more than three quantities. तो अभी ऊपर भी हम डिस्कस किए कि ये फॉर्मूला जो है थ्री क्वांटिटी से ज़्यादा हम लोग डिस्कस इसका नहीं कर सकते हैं। एम एल टी ये तीन क्वांटिटी में ही हम लोग डायमेंशनल फार्मूला को डिराइव कर सकते हैं। एम क्या है हमारा मास है, एल क्या है हमारा लेंथ है और टी क्या है टाइम है। तो ये तीन फंक्शन में ही हम लोग तीन फिजिकल क्वांटिटी में ही हम लोग कोई भी डायमेंशनल फार्मूला को डिराइव करते हैं। तो नेक्स्ट पॉइंट जो है और नेक्स्ट टॉपिक जो है हमारा use and application of dimension analysis. Dimensional analysis का कहाँ कहाँ हम लोग यूज कर सकते हैं और क्या क्या एप्लीकेशन है उसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। तो पूरा डायमेंशन एनालिसिस हम लोग पढ़ेंगे और जैसे जैसे टॉपिक आते जा रहा है उस हम डिस्कस करते जा रहे हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो पूरा देख करके प्लेलिस्ट में दिया गया है, अगर अभी तक आपने वीडियो नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जा करके एक एक करके वीडियो आप देख लीजिए। तो नेक्स्ट हमारा है यूजेज ऑफ डायमेंशनल एनालिसिस। कहाँ का डायमेंशनल एनालिसिस का यूज करते हैं हम लोग और कहाँ नहीं करते हैं वो भी हम डिस्कस करेंगे। तो कहाँ नहीं करते हैं वो तो हम डिस्कस कर दिए, लिमिटेशन जो है वो, अ, हमारा कहाँ नहीं करते हैं यूज और क्यों नहीं करते यूज वो भी डिस्कस हम कर दिए। तो यूजेज ऑफ डायमेंशनल एनालिसिस, तो अब हम डिस्कस करते हैं यूजेज ऑफ डायमेंशनल एनालिसिस क्या है। We make use of dimension analysis for three prominent reasons. तीन रीजंस जो है उसके लिए हम लोग Dimension analysis यूज करते हैं। तो फर्स्ट क्या है हमारा, तो ये सब एप्लीकेशंस जो आएगा हमारा यूज ऑफ Dimensional analysis, ये एप्लीकेशंस जो है इसके बारे में एक एक एप्लीकेशन का हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। तो फर्स्ट हमारा क्या है, फर्स्ट हमारा है to check the consistency of dimensional equation. तो करेक्टनेस चेक करना है इसमें हमको कि कोई भी Dimensional analysis है वो सही है या नहीं है। तो V is equal to U plus A T, V is equal to U plus A T. तो इस दोनों तरफ हम लोग डायमेंशनल फार्मूला पुट करेंगे और देखेंगे कि होमोजेनिटी इक्वेशन को फॉलो कर रहा है, ओबे कर रहा है, तो वो हमारा क्या हो जाएगा, तो इसके दोनों तरफ अगर डायमेंशनल फार्मूला सेम रहेगा तो वो हमारा इक्वेशन जो डायमेंशनली करेक्ट है। तो ये सब क्या है हमारा करेक्टनेस चेक है। तो फर्स्ट क्या है हमारा use application to check the consistency of dimensional equation. और नेक्स्ट पॉइंट हमारा क्या, to derive the relation between physical quantities and physical phenomena. तो इसमें क्या है यूज डिराइव, कोई भी इक्वेशन कैसे हम लोग डिराइव करते हैं फिजिकल क्वांटिटी के थ्रू, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। जैसे आपको दे दिया है कि एक सिंपल पेंडुलम है तो उसका टाइम पीरियड जो है किस पे किस पे डिपेंड करता है, लेंथ पे करता है, मास पे करता है, एंगल पे करता है। तो इसके बारे में कैसे रिलेशन होगा और ग्रेविटी पे करता है, तो ये रिलेशन हम लोग कैसे एक्सप्रेस करेंगे तो वो भी डिराइव करेंगे। तो उसके बारे में ये एप्लीकेशन हम, हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे। तो ये सब सेकंड पॉइंट हमारा क्या है, कोई भी इक्वेशन कैसे हम लोग को डिराइव करना है तो उसके बारे में डायमेंशनली, तो उसके बारे में ये बतलाता है सेकंड पॉइंट जो एप्लीकेशन है Dimensional analysis का यूज। तो नेक्स्ट पॉइंट हमारा to change units from one system to another system. कोई भी यूनिट जो है उसको हम लोग वन सिस्टम से दूसरे सिस्टम में कैसे, एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम में कैसे चेंज करते हैं। मेनली जो है हम लोग एस आई सिस्टम से सी जी एस सिस्टम में चेंज करते हैं यूनिट को Dimensional analysis से। लेकिन जैसे अगर हम लोग को एम के सिस्टम से सी जी एस सिस्टम में चेंज करना है तो वो तो हम लोग डायरेक्ट कर लेते हैं। जैसे एक किलोमीटर इज इक्वल टू एक हज़ार मीटर, जैसे एक सेंटीमीटर को हम लोग मिलीमीटर में कम कन्वर्ट करना रहता है, तो ये सब इजी में कर लेते हैं। लेकिन क्या है कि एस आई यूनिट, जैसे फोर्स का न्यूटन होता है एस आई यूनिट, तो उसको सी जी एस सिस्टम में हम लोग को चेंज करना रहता है। तो एक न्यूटन इज इक्वल टू कितना होता है वो हमको पता नहीं रहता है, भले आपको याद हो वो अलग सी मैटर, लेकिन कैसे आता है वो एग्जैक्टली पता करना। तो एक न्यूटन इज इक्वल टू कितना, डाइन होता है, ये भी आपको पता करना है कि न्यूटन का सीजीएस यूनिट क्या होता है। तो उसके बारे में जब हम लोग को डिस्कस करना रहता है तो Dimensional analysis का यूज करते हैं, एप्लीकेशन ऑफ Dimensional analysis. तो to change units from one system to another system, तो जैसे one joule, one joule is equal to कितना अर्ग होगा उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे पूरा डिटेल में, कौन सा फॉर्मूला यूज करते हैं, तो कैसे डायमेंशनली हम लोग किसी भी यूनिट को एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम में चेंज करते हैं उसके बारे में डिस्कस करते हैं। तो आज के लेक्चर में इतना है, नेक्स्ट लेक्चर में फिर हम मिलते हैं एप्लीकेशंस लेकर के Dimensional analysis का। तब तक के लिए बाय।